आजकल pizza खाना किसे पसंद नहीं, बच्चे हो या फिर बड़े, सभी को pizza पसंद है। तो चलिए आज बनाते हैं घर पर बिना किसी मेहनत के, बिना यीस्ट के, झटपट गेहूं के आटे से एकदम बढ़िया देसी स्टाइल में pizza, लेकिन वो बिल्कुल डोमिनोज और पिज़्ज़ा हट जैसा बनेगा, एकदम चीज़ी और परफेक्ट। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल और इसमें डाल देंगे एक कटोरी गेहूँ का आटा, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। ये गेहूं का आटा मैंने छान कर लिया है। फिर इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद के अकॉर्डिंग नमक, और फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच चीनी। इससे ना कलर भी बढ़िया आएगा और हल्की सी मिठास जो होती है ना pizza बेस में, वो भी इससे आएगी। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। इन सभी चीज़ों को हम एक बार बढ़िया से मिला लेंगे। बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा जो है ना, इससे हमें यीस्ट की ज़रूरत नहीं होगी। यीस्ट का काम जो है ना, ये बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा करेगा। इन सभी चीज़ों को मिलाने के बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ, यहाँ पर ना ये बड़ा चम्मच है तो इसलिए मैंने दो चम्मच फ्रेश दही लिया है। आप चार चम्मच, जो घर के kitchen के नॉर्मल चम्मच होते हैं ना, वो चार चम्मच दही का इस्तेमाल कीजिए और दही डालकर एक बार इसे बढ़िया से मिला लेंगे। और फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा रेडी कर लेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे और इसका एक आटा हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये आटा रेडी कर लिया है। इसे ना हल्का सा पतला रखा है मैंने। फिर इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और ऑयल डालकर इसे एक बार अच्छे से चिकना कर लेंगे। ऑयल डालने से ना एकदम चिकना बन जाएगा। हल्का सा पतला रखने से ना एकदम जालीदार और फ्लफ़ी जैसे होता है ना, वैसा इसका जो बेस है ना वो बन जाएगा। ऑयल डालकर इसे अच्छे से हमें मसल लेना है ताकि ये सॉफ्ट बन जाए और फिर इसे ढककर हम कम से कम आधे घंटे के लिए रख देंगे। अगर आप ज़्यादा रख सकते हैं तो ज़्यादा भी रखिए, लेकिन मैंने इसे सिर्फ आधा घंटा रखा था। तो आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं आपको ये हल्का लगेगा, थोड़ा सा फूला हुआ नज़र आएगा। एक बार इसे हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे दो पोर्शन में हम डिवाइड कर लेंगे। तो एक पोर्शन को हम ढककर साइड में रख लेंगे और एक को हम बेल लेंगे। आपको कितना बड़ा मोटा रखना है ना, उस हिसाब से आप इसे बेल लीजिए। मैं ना हल्का सा छोटा रख रही हूँ और मार्केट का ना थोड़ा मोटा आता है, उससे मैं हल्का पतला यहाँ पर इसे बेल लूँगी। तो यहाँ पर ना मैंने इसे इस थिकनेस का रखा है, ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला। अब इसकी साइड को ना इस तरीके से हम प्रेस करते हुए यहाँ पर गोल बना लेंगे। इससे ना जो स्टफिंग है ना वो pizza के बीच में रहेगी और जैसा बाहर मिलता है ना बेस बिल्कुल वैसा ही ये बनेगा। अब लेंगे एक फोक और फोक से ना इसे हल्के से ब्रेक कर देंगे, इसे इस तरीके के होल बना देंगे। इससे जब हम pizza बेक करेंगे ना तो ये फूलेगा नहीं, इसलिए सभी साइड से बढ़िया से हम फोक से इसे ब्रेक कर देंगे। और हम इसे तवे पर बेक कर रहे हैं ना, तो मैंने तवे को पहले से गर्म होने के लिए रखा है। तो यहाँ पर तवा हमारा गर्म है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि तवा ना थोड़ा मोटे तले का होना चाहिए, जिससे ये pizza है ना बेक करते हुए नीचे से जले नहीं।
जिस साइड से हमने होल बनाए थे यानी ब्रेक किया था वो नीचे डाल देंगे पहले, और हल्की सी ऊपर की सतह ड्राई दिखे, हल्के बबल्स दिखे तो इसे हम निकाल लेंगे और फिर तवे के ऊपर डाल देंगे हल्का सा ऑयल और इसे स्पैचुला से या फिर ब्रश से सभी साइड को इस तरीके से ग्रीस कर देंगे तवे को। और फिर इसके ऊपर डाल देंगे ये पिझ्ज़ा वाला हमारा बेस, जो नीचे की साइड पकी हुई थी ना वो ऊपर डाल देंगे और जो कच्चा पोर्शन था ना उसे नीचे डालकर गैस की फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे। और इसके ऊपर अब मैं लगा रही हूँ पिझ्ज़ा सॉस। ये रेडीमेड पिझ्ज़ा सॉस है, पिझ्ज़ा सॉस घर पर भी बनाया जा सकता है, जो आपके पास हो वो आप इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ पर पिझ्ज़ा सॉस मैंने सभी साइड से बढ़िया से लगा लिया है। फिर इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ चीज़। आपके पास जो चीज़ हो, प्रोसेस चीज़, मोज़रेला चीज़ या फिर चीज़ स्लाइसेस, कोई भी चीज़ हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जितना चीज़ डालना है उस हिसाब से आप चीज़ डालिए और फिर लगा लेंगे इसके ऊपर टॉपिंग। तो टॉपिंग में मैंने इस्तेमाल किया है यहाँ पर प्याज,
लाल और हरी शिमला मिर्च और साथ ही टोमेटो। वेजीज आपको जो पसंद हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और फिर इसे हम हल्का सा नमक डाल देंगे। इससे ना जो हमने वेजीज डाली है ना उसको नमक मिलेगा। वैसे तो सॉस में और चीज़ में नमक होता है तो कम ही नमक डालिए। फिर से ऊपर से मैंने थोड़ा सा चीज़ डाला है और अब हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ढककर पकने के लिए रखेंगे। इससे चीज़ भी मेल्ट हो जाएगा और वेजीज भी हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी। समय ना कम ज़्यादा हो सकता है, आपने कितना मोटा रखा है पिझ्ज़ा का बेस उस पर भी ये डिपेंड करेगा और तवा कितना मोटा है, कितना उसका बेस भारी है उस पर भी। तो आप एक बार चेक कर कर अगर नहीं पकाना तो दोबारा आप इसे लो फ्लेम पर रख सकते हैं। बस दो ही बातों का ध्यान रखना है, लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है और जिसमें भी हम इसे पका रहे वो थोड़े मोटे तले का होना चाहिए। तो मेरा पिझ्ज़ा एकदम बढ़िया तरीके से पक गया है, चीज़ भी बढ़िया से मेल्ट हुआ है। इसे एक डिश में निकाल लेंगे और कट कर लेंगे। तो लग रहा है ना एकदम डोमिनोज जैसा, पिझ्ज़ा हट जैसा पिझ्ज़ा देसी स्टाइल में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को ये डेफिनेटली पसंद आएगा। और गेहूं के आटे का है तो हेल्दी भी है। तो सेम इसी तरीके से मैंने ना दूसरा भी बना लिया है, बस उसमें ना थोड़ा चीज़ कम था तो मेरे बच्चों ने कहा चीज़ ज़्यादा डालो, तो मैंने यहाँ पर चीज़ स्लाइस को ना इस तरीके से टुकड़े कर कर डाला है। तो ये दूसरा पिझ्ज़ा भी एकदम बढ़िया तरीके से बन गया। आप भी इस तरीके से पिझ्ज़ा बनाइए और अगर आप लोगों को आज की मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.